उसका पता नहीं है। तो आइए आज की रिकॉर्डिंग से शुरुआत करते हैं। मैं अभी बात कर रहा था कि दर्शन के विषय में रूसो, वोल्टेयर और प्लेटो, सुकरात जिसे सोक्रेटिस भी कहते हैं, अरस्तु, ऐसे बहुत सारे प्रकांड विद्वान हुए हैं। ये पहली श्रेणी नहीं थी, इसके आगे की भी श्रेणियां हैं। मतलब जो मैं पहले आप लोग को म्यूट कर दूं ताकि आप लोग बीच बीच में डिस्टर्ब ना करो ना। हाँ, इसके अलावा भी बहुत सारी श्रेणियां हुई हैं। हर एक युद्ध, जितने भी युद्ध शुरू हुए हैं आज तक, वो सारे के सारे युद्ध, चाहे वो वैचारिक हो, बौद्धिक हो या तथ्यात्मक हो, इन सारे युद्धों को कई सारी एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटीज के आधार पर लड़ा गया है। वैचारिक या जिसकी बात हम लोग कर रहे हैं, जो हम लोग जैसे फिलोसफीज का अध्ययन कर रहे हैं, तो ये फिलोसफी भी कई सारे लेयर्स में लिखी जाती रही हैं। इवन फिलोसफी की सबसे शानदार बात यह है कि जब फिलोसफी लिखी जाती है तो कोई व्यक्ति श्योर होकर नहीं लिखता कि मैं फिलोसफी लिख रहा हूँ। वो कहीं जाते जाते जब उसको कुछ लोग नकारते हैं, फिर उसके लिए कुछ तथ्य पेश किया जाता है, फिर कुछ लोग नकारते हैं, फिर कुछ तथ्य पेश किया जाता है, तो धीरे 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 वो दर्शन का रूप ले लेता है। भारत में ऐसा माना जाता था जब तक अंग्रेज रहे तब तक कि अंग्रेज क्या और पहले चलते हैं, बख्तियार खिलजी के पास चलते हैं, नालंदा विश्वविद्यालय की सीमन तक। नालंदा विश्वविद्यालय को जब जलाया गया था तो तकरीबन छः महीने तक वो लाइब्रेरी जलती रही थी, ऐसा माना जाता है। और उसके बाद ये माना जाने लगा कि भारत में सिर्फ कुछ एक विद्वान हुए हैं वैदिक काल में, फिर उपवैदिक काल में या उत्तर वैदिक काल में, फिर पौराणिक व्यवस्था शुरू हुई, उपनिषदीय व्यवस्था शुरू हुई, अरण्यक, ब्राह्मण और इन्हीं कुछ चीजों को, छह सात चीजों को माना गया। पहली शताब्दी, दूसरी शताब्दी, तीसरी शताब्दी कंप्लीट हुई और फिर इन शताब्दियों में देखा गया कि भारतीय दर्शन बहुत शानदार प्रगति कर रहा था और जो यूरोपीय दर्शन है वो उस हिसाब की प्रगति नहीं कर पा रहा था। एक शब्द आता है रेनेसा नाम का, जो तकरीबन ग्यारहवीं बारहवीं सदी का शब्द है। हमारे यहाँ उस समय भारत में आक्रमण होना शुरू हुआ था गुलाम वंश का, और ममलूक वंश उसे बोला जाता है, मोहम्मद गोरी वगैरह लोग आक्रमण करना शुरू किए थे। और उधर उस समय रेनेसा शुरू हुआ था, इटली का पुनर्जागरण जो है वो धीरे धीरे शुरू हो रहा था। लेकिन इतिहास की पुस्तक एक बड़ा शानदार विवेचन करने में असफल है। इतिहास की पुस्तकें ये बताने में आपको असफल हैं कि महमूद गजनी के बाद मोहम्मद गोरी के बीच में जो सत्तर अस्सी साल है, सौ साल है, सवा सौ साल है, डेढ़ सौ साल है, वो कहाँ रहा।
और इतिहास एक बात बताने में बहुत आ, आ, मुझे अनभिज्ञ दिखता है, वो ये है कि दर्शन का विकास जब हो रहा था तो दूसरी श्रेणी के लेखक कौन-कौन थे। दूसरी श्रेणी के लेखकों में जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे पूछता हूं कि योग के प्रथम श्रेणी के लेखकों के आप नाम मुझे बताइए। आज का लेक्चर बड़ा शानदार होगा। मैं अभी मैं सुबह से आपको बता रहा हूं कि आज सुबह से शानदार योग चल रहा है, तो जाहिर सी बात है कि आज क्या-क्या माँ सरस्वती निकलवाएंगी मुंह से वही जाने, तो आप लोग बने रहिएगा। जिसका नेट समाप्त हो जाए वो कैमरा ऑफ करके भी बना रहे, हॉटस्पॉट लेके बने रहना। हम्म द्वितीय श्रेणी के योग के, और एक और बात, ये पूरी तरीके से नेट से संबंधित हो जाएगा। एंड ऑफ द पॉइंट जब हम लोग समाप्त करेंगे, जब मैं शांति पाठ कराऊंगा तो मैं ये सिद्ध करूंगा कि कौन से पॉइंट को आज हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। हाँ, द्वितीय श्रेणी के योग के प्रवर्तकों के नाम बताइए। प्रथम श्रेणी के प्रवर्तक के नाम बताइए पहले, कौन कौन है, आप अनम्यूट कर सकते हैं। जनरल नॉलेज है आपका ये योग से संबंधित। प्रथम श्रेणी के प्रवर्तक
महर्षि पतंजलि। महर्षि पतंजलि।
पतंजलि एक,
स्वात्मा।
योग के सर प्रथम श्रेणी तो सर भगवान कृष्ण हो गए।
नहीं नहीं नहीं, वो तो अल्ट्रा श्रेणी, वो श्रेणी में नहीं है।
नहीं नहीं, भगवान शिव है सर, भगवान शिव
वो तो
अल्ट्रा श्रेणी।
जी।
देखो ऐसा है, अब इसमें फिर प्रश्न आएगा।
इधर सर गोरखनाथ, गोरखनाथ, स्वात्मा राम जी, महर्षि पतंजलि,
हम्म
शिव संहिता।
मत्स्येंद्रनाथ।
देखो, जब कृष्ण और शिव और ब्रह्म की बात है तो उपनिषद शुरू हो जाता है, तो वो तो उस श्रेणी को श्रेणी में नहीं माना जा सकता। योगीश्वर, योगेश्वर जैसे कई सारे शब्द हैं। प्रथम श्रेणी में आप पतंजलि को लेके जब आते हैं कि ठीक है पतंजलि, और पतंजलि का भी कई तरीके का निर्धारण है। कुछ पतंजलि को गोंडा जिले के निवासी के तौर पे देखते हैं, कुछ महर्षि पतंजलि को बनारस के प्रवक्ता के तौर पे देखते हैं, कुछ महर्षि पतंजलि को योगाचार्य के रूप में देखते हैं, कुछ व्याकरणाचार्य के रूप में देखते हैं, और कुछ दक्षिण भारतीय एक पर्वत है वहां पे अन्नामुदई की पहाड़ियां हैं, वहां पे एक बालक के रूप में पतंजलि को देखते हैं, और कुछ उन्हें शेषनाग का अवतार मानते हैं। डिपेंड्स, ये हमारे डिबेट का विषय नहीं है। पतंजलि को प्रथम श्रेणी का मान लिया हमने। द्वितीय श्रेणी का कौन हुआ? प्रथम श्रेणी में चलो गोरक्षनाथ भी हुए, ठीक है, मत्स्येंद्रनाथ को भी मान लिया,
महर्षि दयानंद सरस्वती जी।
ये तो फिर तृतीय श्रेणी,
और स्वामी विवेकानंद।
नहीं नहीं, ये तो तृतीय श्रेणी का मतलब चतुर्थ श्रेणी का मतलब हो गया कि बीच के काल का, जैसे इनिशियल जहां से पॉइंट जीरो से एट्टी थ्री तिरासी ईसा पूर्व के आसपास महर्षि पतंजलि को माना जाए, तिरासी एक सौ तिरासी ईसा पूर्व के बीच में, क्योंकि इतिहास के सुन तो लो, इतिहास की पुस्तकें ये बताती हैं, इतिहास की पुस्तकें ये बताती हैं कि महर्षि पतंजलि पतंजलि नाम का कोई एक व्यक्ति था जिसने पुष्यमित्र शुंग के लिए हवन कराया था, अश्वमेध यज्ञ कराया था।
महात्मा बुद्ध। सर महात्मा सर स्वात्माराम गहलोत।
तो पुष्यमित्र शुंग का यदि काल देखा जाए तो वही वो एटी एटी थ्री से लेके हंड्रेड हंड्रेड एटी थ्री के आसपास में नब्बे के बीच में आता है। ये देखो रामदेव कोई लिख रहा है। <laughs> तो द्वितीय श्रेणी के राइटर्स, द्वितीय अब बात आती है इनकी दयानंद सरस्वती की। तो ये तो अभी हालिया दिनों की बात है, जब देश जिस समय ब्रह्म समाज की स्थापना देख रहा था, जिस समय रामकृष्ण मिशन की स्थापना हो रही थी, उसी समय एक मूल शंकर नाम का बालक था जो एक अंधे गुरु विरजानंद से शिक्षा लेके और योग की शिक्षाओं को और वेदों की और लोटों की शिक्षाओं के साथ में निकला था। बंबई में पहली स्थापना की और बाद में हेड ऑफिस उसका लाहौर बनाया। दो हिस्सों में आर्य समाज बटा कालांतर में, जिसमें एक के स्वामी श्रद्धानंद हुए, ठीक है, और श्रद्धानंद ने गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना की। वहीं जो दूसरे हुए जिन्हें कल्चर्ड पार्टी कहा जाता था, उन्होंने लाहौर में एक विद्यालय की स्थापना की और लाहौर विद्यालय की जो स्थापना की, कल्चर्ड पार्टी वाले लोग, आर्य समाज का पहला विवेचन उन्होंने ये स्वीकार किया था कि मांस खाना, मदिरा पीना, ये सब लौकिक चीजें जीना बहुत सामान्य बात है, ये असामान्य बात नहीं है। और उनके सापेक्ष श्रद्धानंद जी ने जो स्वीकार किया था, गुरु जी ने, उन्होंने ये कहा था कि नहीं, वास्तविकता में ये बिल्कुल गलत बात है। महर्षि दयानंद ने जो, जिनका नाम मैं वापस बता रहा हूँ, मूल शंकर तिवारी नाम से जाना जाता था, उन्होंने इस बात को खंडित किया है। अतः मैं हरिद्वार में एक विश्वविद्यालय की स्थापना करूंगा जो गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय बनता है, और कालांतर में उसी के जितने भी गुरुकुल हैं जहाँ पे आप लोग अध्ययन कर रहे हैं। तो ये तो बिल्कुल हालिया दिनों की बात, ये ज्यादा से ज्यादा डेढ़ सौ साल दो सौ साल के बीच की बात कर रहे हैं आप। वापस सेकंड लेवल आपके पास अभी भी बचा हुआ। ऐसे ही स्वामी विवेकानंद की बात जब हम करते हैं तो ठाकुर के,
सर मत्स्येंद्रनाथ गोरखनाथ स्वात्माराम जी।
ये तो प्रथम श्रेणी बता दी ना,
सर
महात्मा बुद्ध।
प्रथम श्रेणी है?
महात्मा बुद्ध।
महात्मा बुद्ध तो दार्शनिक हो गए, योग का मैं पूछ रहा हूँ। महात्मा बुद्ध तो शुद्ध दार्शनिक हुए, शुद्ध भी नहीं कह सकते। मैं थोड़ा सा और इसमें अगर किताबी ज्ञान से अगर ऐड ऑन करूं तो अ, मतलब द्वितीय श्रेणी के दार्शनिक हुए, फिर शुद्ध नहीं। उनसे ज्यादा शुद्धता अगर देखी जाए तो रजनीश ओशो में देखा जा सकता है। महात्मा बुद्ध भगवान के समान है, लेकिन वापस मैं वापस एक बात आपको कहता हूं कि महात्मा बुद्ध के जितने भी दर्शन है, अगर आप उन दर्शनों को देखेंगे तो उस पर पूरी तरीके से प्रभाव सांख्य दर्शन का है। प्रश्न यहीं से आगे बढ़ता है। सांख्य दर्शन की एक सहायक पुस्तिका है सांख्य कारिका। किसी को सांख्य कारिका के विषय में पता है? कुछ भी थोड़ा बहुत भी जानते हो तो बताओ। सांख्य कारिका के विषय में कोई कुछ जानता है?
सांख्य कारिका के विषय ही बता दो किन किन विषयों में है।
हाँ।
तो चैट बॉक्स में कुछ भेजा करो तो
पुरुष पुरुष और प्रकृति सांख्य दर्शन।
सांख्य दर्शन नहीं, सांख्य कारिका।
और पुरुष।
सांख्य कारिका।
ईश्वर कृष्णामृत का ग्रंथ है ना वो?
सांख्य क्या है?
ईश्वर कृष्णामृत।
हाँ ये नाम तो आप ठीक बता रही हैं। ईश्वर कृष्ण मित्र नहीं, ईश्वर कृष्ण उनका नाम था। सांख्य कारिका, लिखते भी रहिए थोड़ा तो थोड़ा डेटाबेस आपको मिलता रहेगा। ईश्वर कृष्ण की पुस्तक है, द्वितीय श्रेणी के। अब एक मेरी बात सुन लो, ऐड कर लेना उसके बाद फिर। ये द्वितीय श्रेणी के ही राइटर हैं, जो ईश्वर श्रेणी, ईश्वर कृष्ण की जिनकी बात की, की जा रही है। और इसी श्रेणी में बहुत सारे राइटर्स हैं, बहुत सारे राइटर्स हैं जिनके विषय में थोड़ा सा सांख्य कारिका के विषय में दो चार लाइनें मैं आपको बता दूँ, ताकि आप कभी फिर भविष्य में ऐसे ब्लैंक आउट नहीं हो जाओगे। सांख्य कारिका एक ऐसा विषय है जो आपके योग को बहुत जस्टिफाई कर देता है। और एक और बात मैं बताता हूँ, सांख्य कारिका जो पुस्तिका है वो बहुत हद तक ब्रिज का काम करती है सांख्य दर्शन और योग दर्शन के मध्य में। सिर्फ ये अंतर यदि आपसे पूछ लिया जाए कि सांख्य में और योग में क्या अंतर है, और यदि आप एकमात्र उत्तर ये जानते हैं कि सांख्य 25 तत्वों को मानता है और योग 26 तत्वों को, तो यकीन मानिए आप योग के 25 तत्वों को बता ही नहीं पाएंगे। सांख्य दर्शन में और योग दर्शन में कुछ लोग ये कहते हैं कि 25 तत्व सांख्य दर्शन में है और 26 तत्व ईश्वरीय तत्व जोड़ दिया जाता है योग दर्शन में, तो ये डिफरेंस हो जाता है सांख्य में और योग में। लेकिन वास्तविकता इसके बहुत भिन्न है। वास्तविकता ये है कि ये 25 तत्व सांख्य दर्शन में, योग दर्शन में कहाँ है, उनके विषय में आप नहीं बता पाएंगे कि योग दर्शन में कहाँ का एक आधा का रेफरेंस आपको मिल जाएगा, एक या दो या पांच या दस ज्यादा से ज्यादा, लेकिन पंद्रह बीस नहीं बता पाओगे, पच्चीस नहीं बता पाओगे। कौन कौन से तत्व होते हैं सांख्य दर्शन के? पच्चीस तत्व, पुरुष है, प्रकृति है, महत है, बुद्धि है, अहंकार है, उसके अलावा पांच तन्मात्राएं हैं, पांच जो है वो आपकी क्या कहते हैं, क्षित जल पावक गगन समीर, ये सारी चीजें मिला के कुल कुल मिला जुला के पच्चीस तत्व, पच्चीस एलिमेंट मिलके आता है। सांख्य कारिका जो पुस्तक है वो ब्रिज का कार्य करती है। और इसके इसके प्रतिपाद्य विषय क्या क्या है, लिखिए। सांख्य कारिका जो पुस्तक है, लिखिए इसके प्रतिपाद्य विषय नंबर एक ये कि ये सत, सतर्कवाद का बात कर, के विषय में बात करती है। सातर्क्यवाद इसे बोला जाता है, सातर्क्यवाद। सातर्क्यवाद समझते हो? जैसे यथार्थवाद होता है, यानी कि बिल्कुल फिक्स कोई काम करना, आदर्शवाद है, आइडियलिस्टिक अप्रोच है, ऐसे ही सतर्कवाद है, बिना कारण के कोई काम नहीं होता, समझे? ये व्यक्ति को क्या कराता है, ये व्यक्ति को ये भी बताता है कि व्यक्ति बड़ा स्वार्थी है, ये भी सिद्धांत ये सिद्ध कर देता है। यही सांख्य दर्शन का मूल आधार भी है, बिना कारण के कोई कार्य नहीं होता।
हर चीज के पीछे कोई ना कोई कारण है। तुम यदि देख रहे हो तो उसके पीछे भी कोई कारण है, और बिना कारण के कोई काम हो ही नहीं सकता। इवन बोलने के पीछे भी, सुनने के पीछे भी, सोचने के पीछे भी, हर चीज के पीछे कारण है। और क्या आप कभी ऐसा सिद्ध कर पाएंगे कि कोई काम बिना कारण के होता है? तो ये सातर्क्यवाद का सिद्धांत होता है, और यही यही जगत की उत्पत्ति का सिद्धांत भी है। सांख्य दर्शन के अनुसार यदि जगत की उत्पत्ति का सिद्धांत देखा जाए तो यही थियरी आपको हमेशा हिट करनी चाहिए कि यह सातर्क्यवाद है। ठीक है, अगला लिखिए, दूसरा सिद्धांत इसका है गुण विवेचन। गुण विवेचन आपके यूनिट्स में होगा, छह सात, सात नंबर यूनिट में है आपके गुण विवेचन, जिसमें त्रिगुण सिद्धांत का वर्णन आता है। योगा एंड हेल्थ एक यूनिट है, उसमें त्रिगुण सिद्धांत के विषय में वर्णन है। ठीक है, तो ये गुण विवेचन की बात करता है। उसके अलावा है प्रकृति का स्वरूप और उसके अस्तित्व की सिद्धि। साथ इसका क्या कहते हैं, सांख्य कारिका का बहुत मूल सिद्धांत है ये। लिखते रहिए, वन बाय वन करके लिखते रहिए। प्रकृति का स्वरूप एवं उसके अस्तित्व की सिद्धि। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है दुखत्रय का। दुखत्रय, तीन प्रकार के दुखों का वर्णन सांख्य दर्शन करता है और उसका डिस्क्रिप्शन, शानदार डिस्क्रिप्शन सांख्य कारिका पुस्तक बताती है। दुखत्रय कौन कौन से दुख दुख होते हैं? ये त्रय का सिद्धांत भी बड़ा बड़ा शानदार है।
आदि देविक आदि भौतिक आध्यात्मिक।
त्रय का सिद्धांत भी बड़ा शानदार है। चलो जरा सा तीन तीन चीजों के विषय में हो जाए। चलिए स्वाति जी, तीन चीजें बताइए। त्रय,
ट्राई मतलब कोई सी भी तीन चीज या किस बारे में तीन चीज?
हाँ हाँ कोई सी भी तीन चीज बोलो जल्दी।
कोई भी। सर मतलब मैं क्वेश्चन ये नहीं समझी कि किससे रिलेटेड तीन चीज बतानी है।
एक बता दिया इन्होंने ना, गायत्री निषाद ने, निशोड़ ने। क्या बताया गायत्री जी, बताइए फिर से।
सर तीन प्रकार के दुख होते हैं आदि देविक आदि भौतिक और आध्यात्मिक।
अध्यात्म।
चलो अब बताओ।
सर परिणाम दुख, ताप दुख, संताप दुख।
हम्म, और नहीं होता इसमें दुख में? <laughs> पांच प्रकार के दुख हैं, उनमें से तीन उठा के बता दिया। <laughs> और कोई नहीं, स्वाति बताइए, कुछ भी बताओ
सर जो याद था बता दिए।
सर मुझे
तीन, जल्दी फटाफट। चलो एक बताओ, एक क्या है?
सर दुख तो बहुत बड़ा।
एक क्या है? अरे बोलो, तुम मेरे बच्चों बताओ ताकत से।
परिणाम। सर समझ नहीं पा रही इसमें आध्यात्मिक दुख और ये आदि दैविक दुख ये तो मुझे पता थे, और क्या बताना है इसमें ये मेरे नहीं समझ आ रहा।
अभी अभी समझ में आएगा। चलो संचित बताओ, एक क्या है?
एक ईश्वर या परमात्मा।
एक ब्रह्म है, एक ब्रह्म है, बढ़िया। दो क्या है? गोपाल सोनी।
प्रकृति प्रकृति और पुरुष।
तीन क्या है?
दो है अ, देव और आसुर जो प्रकृति के जो
चलो सात्विक तामसिक।
जीव होते हैं।
चार क्या है?
चार।
वेद।
युग।
सर साधन चतुष्टय।
दिशा
सर साधन
मन बुद्धि मन बुद्धि अहंकार आशय।
चार पुरुषार्थ।
चार पुरुषार्थ, बहुत बढ़िया।
सर चित्त के चार प्रकार।
पांच। पांच क्या है?
पंच
पंच तत्व।
पंच तन्मात्रा पंच प्राण पंच
इंद्रिया कर्मेंद्रिया पंच महाभूत।
छह क्या है?
कर्मेंद्रिय पंच ज्ञानेंद्रिय।
छह क्या है?
चक्र।
षट दर्शन।
दर्शन।
षट दर्शन।
और कुछ बताओ, छह क्या है? दर्शन छह नहीं।
षटचक्र षटचक्र।
षट चक्र षटकर्म।
षटकर्म चक्र सब नहीं नहीं वो सब नहीं माना जाएगा।
षट कर्म।
और कुछ वैदिक बताओ।
ये भारतीय दर्शन।
छह कल्प।
नहीं माना नहीं नहीं माना जाएगा। ये दर्शन वर्शन वेद से, वेद के बाद दर्शन आया। वेद तक बताइए।
षड ऋतु।
ऋतुएं छह ऋतुएं।
छह ऋतु भी नहीं मानी जाएगी, वो तो जियोग्राफी वालों ने डिफाइन किया उसे।
षड रिपु।
षड रिपु, बहुत बढ़िया, षड रिपु है। सात बताइए।
सप्तधातु।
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 आठ बताइए।
अष्ट सिद्धि।
अष्टांगिक मार्ग।
अष्टांग योग।
अष्टांग योग।
अष्टांगिक मार्ग।
सिद्धि। नौ बताइए।
नौ चक्र।
नवग्रह।
नवधा भक्ति।
नवविधा भक्ति।
नवभक्ति।
नवधा नवधा भक्ति।
आया ना? आ रहा है ना?
नवग्रह नवधा।
नवधा भक्ति।
नौ अवतार।
हाँ, ठीक है, बस।
नवधा भक्ति।
हो गया ना? अगर आप एक से नौ बता पा रहे हैं तो आप समझिए कि आप कुछ विषय में, और एक से नौ के बीच में किसका कितना बता पा रहे हैं ये भी बड़ा मायने रखता है, और यही आपकी विद्वता का प्रतिशत भी है। वन टू नाइन जहां पे भी आप बता पा रहे हैं या नौ के पार जहां तक जा रहे हैं, यही प्रतिशत मानिए आप अपनी विद्वता का। दस क्या है, ग्यारह क्या है, बारह क्या है, तेरह जाते थे खत्म हो जाओगे, ज्यादा से ज्यादा बारह तक बता पाओगे, तेरहवें के बाद ब्लैंक। मैं ये नहीं कहता कि तेरह आपको बताने की जरूरत है या बीस बताने की जरूरत है, लेकिन ये जरूर है कि ये जो एक से लेके नौ के बीच है ना, ये सब याद होना चाहिए कि क्या क्या चीजें हैं और कहाँ से शुरू होती। दर्शन में आपका स्वागत है, यही है योग का दर्शन। सांख्य कारिका से ही आज हम लोग योग दर्शन की शुरुआत करते हैं। सातर्कवाद दुख त्रय के विषय में मैंने आपको बताया, गुण विवेचन का इसका सिद्धांत मैंने आपको बताया, प्रकृति के स्वरूप और उसके अस्तित्व की सिद्धि के विषय में मैंने बताया, सृष्टि प्रक्रिया भी इसी का एक सिद्धांत है। लिखिए, सृष्टि प्रक्रिया बड़ा महत्वपूर्ण है। सृष्टि प्रक्रिया की कहाँ से ये जन्मी है, कैसे इसका जन्म होता है, पुरुष कौन है, प्रकृति कौन है, उसकी रचना यानी उसका सर्ग कैसे होता है, है ना। क्या इसमें, इसमें एक सिद्धांत आता है, पंगु अंधवत का सिद्धांत है, पंगुता का सिद्धांत बोला जाता है। सांख्य कारिका ईश्वर कृष्ण उसके विषय में बड़ा शानदार डिस्क्रिप्शन देते हैं, कभी हम लोग इसके विषय में व्यापक चर्चा करेंगे तो मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। आगे है इसमें लिंग शरीर की अवधारणा का सिद्धांत भी है इसी सांख्य कारिका पुस्तक में। इसी पुस्तक में एक और सिद्धांत है प्रत्यय सर्ग का, प्रत्यय सर्ग का, ठीक है। इसी में प्रमाण विवेचन का भी सिद्धांत है, प्रमाण विवेचन, जिसमें प्रत्यक्ष अनुमान और आप्त वाक्य को ही माना गया है प्रमाण। योग दर्शन क्या करता है? प्रमाण विपर्य विकल्प निद्रा स्मृति के विषय में बातें करता है। प्रमाण को भी प्रत्यक्ष अनुमान आगमा तेन प्रमाणानि कहता है। प्रत्यक्ष अनुमान और आगम ये तीन प्रकार के प्रमाण है, परंतु सांख्य कारिका थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन अलग करती है। प्रमाण के विवेचन में बताती है कि प्रत्यक्ष तो है, अनुमान है, तीसरा है आप्तवाक्य है, ठीक है। तो सांख्य कारिका की एक खासियत है, थोड़ा सा थोड़ा सा इसमें डिफरेंस। सांख्य कारिका के विषय में और अगर आप इसे लिखना चाहें तो कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं कि एक तो ये लाइन जरूर लिखिएगा कि ये रिटर्न बाई है ईश्वर कृष्ण, ये लाइन बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। आगे लिखिए, सांख्य दर्शन के सपोर्ट में, सांख्य दर्शन के सपोर्ट में स्पेशली जो ये तीन सिद्धांत है ना, तीन सिद्धांतों में जिसे त्रिगुण बोलते हैं हम लोग, उन सिद्धांतों में अभी इसी विषय पर चर्चा होगी, सत रज और तम के विषय में हम लोग प्रवेश कर जाएँगे, परंतु इन तीन सिद्धांतों के लिए कुछ किताबें बहुत बहुत काम की है, जिसमें तत्व कौमुदी नाम की एक पुस्तक है, वन टू थ्री फोर करके लिखो, दो चार किताबें। और ये सब जो किताबें डाउनलोड कर लेते हो ना आपकी, क्या कहते हैं, आ, मोटा होने के लिए योग, नहीं पतला होने के लिए योग, शरीर से योग भगाए, पावर योगा पुस्तकें, ये जो रेलवे स्टेशन पे किताबें मिलती है, ऐसी रद्दी किताबें जिंदगी में मत खरीदिएगा। कुछ किताबों का नाम मैं आपको अब जब तक दर्शन चलेगा, जब तक हम लोग फिलोसफी का अध्ययन करेंगे, देखो सबसे डक पॉइंट था आपका एनाटॉमी, एनाटॉमी पार कर गए, अब आप बिल्कुल छाती चौड़ी कर लो, क्योंकि अब तो जितना निकलेगा सब माता सरस्वती बोलवाएँगी जो भी, और आपके कान में जितना सुनेंगे वो आप जान लो कितना सुन पा रहे हो आप, कितनी चीजें डाउनलोड कर पा रहे हो, लिख पा रहे हो। क्यों? क्योंकि अब सारा का सारा जो विवेचन है वो मेरे अपने दर्शन के आधार पे, मैंने क्या समझा है मुझे वो बोलना है। अब मुझे साइंस पे, फैक्ट पे बात नहीं करनी है। यदि मैं एक आधा शब्द इधर उधर भी बोलूँगा तो I can prove that कि वो चीजें सही है कि गलत है, क्योंकि वो मेरे ओरेटरशिप पे शुरुआत में आती है, मैं कितना अच्छा वक्ता बन सकता हूँ या बोलता हूँ। लेकिन उस बीच में आपको जो चीज डाउनलोड करते रहनी है कि मेरे मुँह से क्या निकला, क्योंकि मैं खुद भी नहीं जानता कि क्या निकलेगा, कई हजार किताबें मुँह से निकल रही हैं एक साथ में। लिखिए, कुछ पुस्तकों के नाम बताता हूँ, दो चार पुस्तकें हैं, लिख लीजिए, बहुत इजी इजी सी एक है तत्व कौमुदी, एक बहुत बढ़िया वर्णन करती है। एक है सांख्यकारिका, सांख्य चंद्रिका, सांख्यकारिका के विषय में तो बात ही कर रहा है, सांख्य चंद्रिका।
एक एक पुस्तक है सांख्य तत्व कौमुदी, Vachaspati Mishra. Vachaspati Mishra is the second lineup, ये याद रखिएगा, उनकी सेकेंड लाइनअप की पहली सीरीज़ जो शुरू होती है योग में, वो उन्हीं से शुरुआत हो रही है, वाचस्पति मिश्र से। उन्हें विद्या वाचस्पति मिश्र भी बोला जाता है। आजकल तो पीएचडी की डिग्री को वाचस्पति, विद्या वाचस्पति ही बोला जाता है, है ना, अगर आप बहुत बढ़िया शानदार डिग्री प्राप्त करते हैं तो। वाचस्पति मिश्र सेकंड लाइनअप है। हर एक टीका पे, हर एक लाइन पे, महर्षि पतंजलि की हर एक लाइन पे, कपिल मुनि के हर एक लाइन पे यदि कोई व्यक्ति पूरी की पूरी भाष्य लिखने की क्षमता रखता था तो वो थे वाचस्पति मिश्र। ठीक है, इनके इनकी एक पुस्तक है सांख्य तत्व कौमुदी, योग पे भी इन्होंने बहुत शानदार किताब लिखी है। कौन बताएगा योग पे इनकी किताब का नाम? वाचस्पति मिश्र के विषय में बताइए, कौन बताएगा?
सर योग वशिष्ठ।
हम्म योग वशिष्ठ <laughs> कुछ भी बोल दो। <laughs> लिखिए इनका वाच वाचस
सर तत्व तत्व विषादरी।
विषादरी नहीं, वैशारदी।
वैशारदी, सॉरी सर।
प्रश्न लिखिए, नहीं नहीं, ब्रैकेट में लिख लो, दो चार किताबें आई गए हैं तो इनका भी सेकंड लाइन अप वाले के विषय में तो जानो। देखो पहली किताब तो इनके तत्व कौमुदी सांख्य पे, दूसरी है तत्व वैशारदी योग के ऊपर, तत्व वैशारदी, ये प्रश्न आया हुआ है आपके नेट में, तत्व वैशारदी। एक पुस्तक है भामती, इन्हीं की पुस्तक थी एक भामती। अब भामती का वर्णन अगर मैं आपको सुनाऊँगा तो रोंगटे खड़े हो जाएँगे। ये खुद एक दार्शनिक किताब है ब्रह्मसूत्र, उसका क्या कहते हैं, उसके ऊपर लिखी हुई टीका है, और ब्रह्मसूत्र अपने आप में टीकाओं की टीका मानी जाती है। ब्रह्मसूत्र वो पुस्तक है जो ब्रह्म का बहुत बढ़िया डिस्क्रिप्शन देती है, जितना शानदार डिस्क्रिप्शन आपके पूरे उपनिषद नहीं दे पाते। ठीक है, तो उपनिषदों में जो क्षमता जहाँ पे धूमिल रह गई उसे पूर्ण किया ब्रह्मसूत्र ने, और ब्रह्मसूत्र में जो चीजें बाकी रह गई उसे पूर्ण किया वाचस्पति मिश्र के भामती ने। एक पुस्तक लिखिए आगे, न्याय कणिका। ये न्याय कणिका की भी कहानी जबरदस्त है। मैं सोचता हूं कभी कभी कि आचार्य शंकर के समय यदि वाचस्पति मिश्र रहते और मंडन मिश्र के सामने अगर वाचस्पति मिश्र जाते तो क्या होता? क्या आचार्य शंकर शंकराचार्य बन पाते? क्या आज जो हमारे चारों जो हमारी जो पीठ है, शारदा पीठ, श्रृंगेरी पीठ है ना, द्वारका पीठ, ऐसे जो पीठ है, बद्री पीठ, ये चारों पीठ हमारे स्थापित हो पाती? अगर मंडन मिश्र, मंडन मिश्र कौन थे जानते हो ना कहानी? पता नहीं पड़ेगी। मंडन मिश्र, आचार्य शंकर, एक बेटा था, एक बच्चा था छोटा सा बारह तेरह साल का, शंकर करके, उसको बारह तेरह साल में उसे बड़ा बहान होने लगा था कि मैं आध्यात्मिक व्यक्ति हूँ। वो बार बार जल में कूद जाता था, समुद्र में, केरला के पास में जन्म हुआ था, और समंदर में एक दिन कूद गया। उसकी माँ से बोला कि, उसकी माँ बोलने लगी अरे बेटा जल्दी कोई बचाओ, मेरा बच्चा डूब जाएगा। शंकर, उस बच्चे ने बोला कि माँ तुम मुझे ईश्वर को दान कर दो तो ईश्वर मुझे बचा लेगा, नहीं तो और कोई नहीं बचा पाएगा, मैं डूब जाऊंगा। और छोटे से बच्चे को उसकी माँ ने बोला हाँ मैं ईश्वर को दान करती हूँ, तुझे ईश्वर बचा ले तो बचा ले। और फिर वो तो खुद ही तैर रहा था, वो निकल के आ गया।
केरला से लेके केदारनाथ तक की यात्रा करने वाले वो महान पुरुष थे शंकराचार्य। और शंकराचार्य ने जो सिद्धांतों का वर्णन किया, बाद में उनके सिद्धांतों के बाद द्वैतवाद, अद्वैतवाद, शुद्धाद्वैत, द्वैताद्वैत, ये सारे सिद्धांत बनते हुए आए थे। द्वैत का मतलब होता है एक को हम द्वितीय नास्ति वाला जो सिद्धांत आता है, ब्रह्म एक है और कोई सत्य नहीं है, एक को क्या है ये, ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, ठीक है। तो ये सारा जो सिद्धांत आता है, ऐसे शंकराचार्य थे। तो शंकराचार्य जब अपने आप को शंकराचार्य स्थापित कर रहे थे, तो केरला से निकल के सबको लाइन से हराते हुए, सारे राज्यों से निकलते हुए जब बनारस की धरती पे पहुंचे थे, उन दिनों बनारस में, बनारस आज से कई हजार साल पहले का शहर है, तो बनारस में एक काशी विद्वत परिषद है, होती थी उस समय भी और आज भी है काशी विद्वत परिषद। तो उस काशी विद्वत परिषद के जो प्रमुख आचार्य थे वो थे आचार्य मंडन मिश्र, और उनके साथ में इन्होंने डिबेट रखा कि मैं ज्यादा जानता हूँ, आइए डिबेट कर लेते हैं। तो यहीं से वो वाला प्रश्न अभी जो मैं आपसे पूछ रहा था, ये प्रश्न वहीं से शुरू हुआ था, एक क्या है, तो वो बोलते एक तो ब्रह्म है, आप बताइए दो क्या है। तो ऐसे करते करते हजारों तक की संख्या तक ये लोग पहुंच गए, और ये चलता रहा दो वर्ष तक। दो वर्ष तक चीजें जब सामान्य होने लगी, कोई हारने को तैयार ही नहीं। अंत में आचार्य मंडन मिश्र धीरे धीरे डाउन होते गए, उनके पास प्रश्न समाप्त हो गया, और शंकराचार्य जो थे वो बताते गए, बताते गए, बताते गए, सारे उत्तर देते गए। और एक और शानदार बात, महिलाओं ध्यान से सुनना, कौन था जज जानते हो उस पूरे कार्यक्रम का? आचार्य मंडन मिश्र की पत्नी जो थी वो उस कार्यक्रम की जज थी। और मंडन मिश्र की पत्नी ने बोला कि ठीक है, अभी अब आपका प्रश्न समाप्त हो गया। तो फिर आचार्य शंकर से उन्होंने बोला कि सुनिए आचार्य, मैं तो जज हूं, परंतु इसी समय जज से पहले मैं आचार्य मंडन मिश्र की पत्नी भी हूं, लिहाजा मेरा ये धर्म बनता है कि जब भी मेरा पति हार रहा हो तो मैं उनका साथ दूं, मुझे ये जजमेंटल की कुर्सी छोड़नी पड़ेगी और मुझे आपसे प्रश्न पूछना ही पड़ेगा। और वो भी बड़ी विद्वान थी, गार्गी, घोषा, अपाला और मंडन मिश्र की पत्नी, ये सब लोग एक ही सीरीज की महिलाएं थी। आज एक महिला का नाम बताओ जो बड़ी विद्वान हो योग में, बोलो जल्दी फटाफट। मैं आपको नाम बताता हूँ योग में विद्वान बाबा रामदेव। अब आप बताओ, मैं आपको दूसरे सीरीज का नाम बताता हूँ, जग्गी वासुदेव गुरु जी, आचार्य श्री श्री रविशंकर। मैं चार नाम बता दिया महिलाओं, फटाफट बताओ कोई है?
महर्षि दयानंद।
अरे फीमेल पूछ रहा हूँ भाई, एक फीमेल का नाम बताओ, महिलाओं को बता रहा हूँ
अच्छा।
आचार्य प्रतिष्ठा।
मैंने। गार्गी, घोषा, अपाला, है ना, ए, है?
अन, अन्नमलई।
आनंदमयी मूर्ति।
आनंदमयी मूर्ति,
हाँ।
आनंदमयी।
आनंदमयी माता।
हाँ, वो उनका भी काफी अच्छा नाम हुआ था।
योगा इंस्टीट्यूट का सर कोई है महिला, नागेंद्र, पता नहीं याद नहीं आ रहा ना।
<laughs> चलिए ठीक है, उनके अलावा बताइए।
उनको आनंदी माई भी बोलते थे।
ठीक है, आनंदमयी माँ, आनंदमयी उनका तो हो गया। इस समय का जो जिंदा है,
आचार्य प्रतिष्ठा जी।
आचार्य प्रतिष्ठा। <laughs> मैं बता रहा हूँ आपको नाम, बाबा रामदेव। सेम सीरीज का नाम बताओ ना मेरे को एक। चलो श्री श्री रविशंकर, जिसको कोई नहीं जानता उनको उनको एटलीस्ट ऐसा तो नाम नहीं कि श्री श्री रविशंकर कोई नहीं जानता।
हंसा जी।
पाठचे संस्कार, पाठच्या गोष्टी निर्मला।
शिवानी बहन।
हंसा जी।
त्याच्याबरोबर या.
देखो बड़ा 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 कठिन होगा वास्तविकता में।
हंसा देव देव।
सुनो सुनो,
साध्वी देवप्रिया जी।
ऐसे बहुत सारे नाम हैं, ऐसे बहुत सारे नाम आपको दिखेंगे, ठीक है। अभी धीरे धीरे बात साध्वी देव प्रिया जी से उठते उठते उमा भारती तक पहुँच जाएगी, ठीक है। <laughs> लेकिन बात ये नहीं है, बात ये है कि वास्तव में जो तत्वज्ञानी हुआ करते थे पहले के समय में, जो जिनका जो ज्ञान होता था उस सीरीज का ज्ञान, जैसे गार्गी है, घोषा है, अपाला है, मैत्री है, उस सीरीज में अगर नाम देखा जाए उस सीरीज तो बड़ा कम, बड़ा, बहुत कम है।
ऋतंभरा।
और मैं एक और बात आपको बताता हूँ, इस समय जो आप लोग हैं, आप में से भी हो सकता है आप में से कोई और महान विद्वान बने, परंतु आचार्य मंडन मिश्र की पत्नी ने शंकराचार्य को चैलेंज किया और उन्होंने बोला कि शंकर मैं तुमसे प्रश्न पूछती हूँ, तुम्हें तुम्हें इसका उत्तर देना पड़ेगा। और उन्होंने फिर जिस शास्त्र का वर्णन किया वो वात्सायन का काम शास्त्र था और उससे प्रश्न पूछा। इन्होंने बोला कि माता मैं तो बाल ब्रह्मचारी हूँ, मुझे तो इस विषय में कुछ ज्ञान नहीं है। तो बोला कि ठीक है, टेक your time, अपना समय लीजिए। और फिर आचार्य शंकर ने अपने तपोबल से अपने शरीर का त्याग किया और फिर वो अपनी आत्मा को निकाले, आत्मा को प्रवेशित किया एक राजा के अंदर, सारे विषयों का ज्ञान लिया, वापस आए, आचार्य मंडन मिश्र की पत्नी को उत्तरित किया, उत्तरित करके और उनको निरुत्तरित करके फिर वो शंकराचार्य बनते। और ऐसे शंकराचार्य के भाष्य के ऊपर उनका उनका जो उनके उनके बाद जो मंडन मिश्र ने लिखा था, उन्होंने लिखा था विधि विवेक। मंडन मिश्र की एक पुस्तक है रेयर ऑफ the rarest, लोग जानते होंगे कि उनकी पुस्तक का क्या नाम, विधि विवेक। उस विधि विवेक के ऊपर जो टीका लिख सके वो नाम था, वो नाम का नाम है वाचस्पति मिश्र, और उनकी पुस्तक का नाम है न्याय कणिका। ठीक है, ये है कहानी। आगे न्याय सूत्र पे न्याय सूची निबंधन भी एक पुस्तक इन्होंने लिखी वाचस्पति मिश्र ने, न्याय सूची निबंधन। ब्रह्म सिद्धि ग्रंथ पे एक इन्होंने टीका लिखी है जिसका नाम है तत्व समीक्षा। तत्व समीक्षा एक पुस्तक इन्होंने लिखी ब्रह्म सिद्धि वेदांत विषय पर। तो रिपीट करता हूं मैं, तत्व कौमुदी हो गई, न्यायवर्तिका हो गई, न्याय कणिका हो गई, भामती हो गई, तत्व वैशारदी हो गई, तत्व बिंदु हो गई, ब्रह्म सिद्धि हो गई, तत्व समीक्षा हो गई। ये आचार्य मंडन मिश्र की पुस्तकों का वर्णन रहा। ठीक है, इन्होंने ही लिखा था सांख्य तत्व कौमुदी, जो सांख्य कारिका के बराबर की पुस्तक मानी जाती है। ठीक, एक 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 और पुस्तक है, क्या कहते हैं, गौड़पाद एक राइटर हुए हैं, उन, उनकी भी एक पुस्तक है, अब उनका नाम मुझे नहीं पता, लेकिन गौड़पाद या गौड़पादाचार्य इनका नाम था, उन्होंने एक पुस्तक लिखी। ठीक है, आ, मुझे लगता है शायद गौड़पाद भाष्यम करके है पुस्तक, गौड़पाद भाष्यम।
ठीक है, आचार्य गौड़पाद, इनका तो नाम ही नहीं है दार्शनिकों में। अब मुझे बड़ा खेद होता है, अभी मैं दर्शन पे जो बता रहे थे ना, छह है नौ है, छह है नौ है, कान से और आँख से खून निकल जाएगा अगर इस विषय पे बात करनी शुरुआत हो गई तो, क्योंकि जो आपके सामने लोग किसने बनाया छह दर्शन है, can you please describe it? किस पुस्तक में लिखा है कि दर्शन छह ही है? आज की आजकल की किताबें हटा दो, एक भी ऐतिहासिक पुस्तक लिखाओ, क्यों नहीं है इनका गौड़पाद का नाम? गौड़पाद से भी बेहतरीन कोई दार्शनिक हुआ है? आचार्य शंकर के टक्कर के दार्शनिक थे लेवल के, लेकिन उनके दर्शन का कोई औचित्य है? न्याय दर्शन को और बुद्ध दर्शन अभी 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 वापस फिर बांट के बांट के पढ़ रहे हो ना, जो कि तीन हिस्सों में बढ़ता है, आस्तिक दर्शन नास्तिक दर्शन, ये सब फिलोसॉफिकल बातें, वो भी उल्टी सीधी, जिसका कोई कोई ना तुक ना बंदी है ना। मतलब देखो, पास होने के लिए तो आपको वही लिखना पड़ेगा जो टीचर्स आपको पढ़ाते हैं, ठीक है। लेकिन यदि इतनी क्षमता है कि क्या कह रहे हो सर, फिर कॉलेज में यही छे, हाँ वही मैं कह रहा हूँ कि कॉलेज में तो यही पढ़ाते हैं, उन्हें भी पता है, सबको ये बात पता है कि क्या गलत है, लेकिन ये एक ना लॉबी बैठी हुई है। मैं आपको बताऊं, बड़ा कष्ट होता है मुझे। अभी परसों ही एक इतिहासकार मर गई है ना, क्या नाम था उनका, आर आर क्या लक्ष्मी मैडम था, जेएनयू में थी, लेफ्टिस्ट की एक नंबर की राइटर, ठीक है। अभी एक और मरेगा थोड़े दिन में, इरफान हबीब, वो भी बिल्कुल और अबाउट टू डाइड है, ठीक है। तो अब जेएनयू में सभी लोग जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में बैठे हुए हैं, ऐसे लोग, इनका क्या है, ये लोग क्या है, एक लॉबी बैठी हुई है जो डिसाइड करती है कि किस तरीके से हमें अध्ययन करना है, कराना है। और दर्शन शास्त्र के साथ भी यही हुआ, दर्शन शास्त्र भी इसी तरीके से बढ़ता चला गया, बाद में ये आस्तिक नास्तिक में भी आ गया। नास्तिक तो शब्द ही नहीं था, ये नास्तिक जो है, नास्तिक शब्द को ईश्वर के समक्ष जो ईश्वर में विश्वास न रखे, ये अर्थ ही नहीं होना था नास्तिक शब्द का तो, परंतु वास्तविकता में उसको वास्तव में नास्तिक बना दिया। अरे ईश्वर में भरोसा नहीं था तो भगवान बुद्ध क्यों कहते हो? फिर इस, उनको बोलो बस बुद्ध बोलो, अगर भगवान है चलो ठीक है, आ जाओ जैनों में आ जाओ। जैन में, जैन को भी तो नास्तिक दर्शन में मानते हो, चारवाक को भी तो मानते हो। चारवाक के कितने कितने लाइन है, और जब आपके पास कुछ भी नहीं बचता चारवाक का तो ये बोल देते हो कि बस चारवाक का तो सारा ग्रंथ ही मिटा दिया गया। किसने मिटाया? एक से एक किताबें ऐसी हैं जिसमें ब्रह्म तक को उल्टा सीधा कहा गया है, लेकिन उस किताबों को नहीं मिटाया गया, चारवाक से डर के मिटा दिया गया उन्हें। चारवाक के विषय में ये बात कही जाती है कि चारवाक, और मैं आपको बताऊं, यूट्यूब पे कभी मौका मिले तो सुनिएगा, एक बूढ़े से हैं अंकल, वो बड़ा शानदार बोलते हैं चारवाक के विषय में, और उन्होंने ही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के प्रोफेसर रहे हैं भूतपूर्व। वो ये कहते हैं कि चारवाक का दर्शन जो था उनसे, उनका इतना रेडिकल विचार था, इतना उग्रवादी विचार था कि लोग उनसे डर गए और उस समय के पंडितों ने मिटा दिया। अरे उस समय के पंडितों में ये पंडित थे, गौड़ गौड़पाद जैसे पंडित थे। और गौड़पाद को क्या समझ रहे हो मजाक? गौड़पाद का इतिहास अगर पढ़ लोगे तो वापस से मैं बता रहा हूँ रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इनकी शब्दावली ने अद्वैत वेदांत की जिस तरीके से व्याख्या की थी, और मतलब परम गुरु का नाम इन्हें दिया जाता है, आचार्य गौड़पाद को। शंकराचार्य के भी मतलब उनके भी प्रोपोगेटर थे। ये देखते हो जो डंडा लेके पीछे से या हल्की सी टोपी पहन के लोग घूमते हैं शंकराचार्य लोग, ये गौड़पाद की परंपरा रही। गौड़पाद ने उन्होंने परंपरा दिया था। सिर्फ इतना ही ढकते हैं, इतना अपनी सिर्फ चुटिया ढकते हैं छोटे से, उससे पता नहीं कैसे टिका के रखते हैं, मुझे ये नहीं पता, लेकिन टिका के रखते हैं उसे, है ना। अभी आजकल तो महिलाएं पहले पहनती थी ना, घूंघट निकालती थी तो वो भी बाहर लटकाना पड़ता था। ये शंकराचार्य लोग इतना ही ढकते हैं सिर्फ, वो पता नहीं कैसे टिका रहता है, पिन विन तो लगाते नहीं होंगे, जो भी करते हो। बहरहाल तो ऐसे ऐसे लोग हैं, गौड़पाद हो गए। एक पुस्तक है युक्त दीपिका, लिखिए युक्त दीपिका। ये सब वो पुस्तकें अगर आपको कभी मौका मिले। अच्छा एक और मैं बताता हूँ, देश की कुछ चुनिंदा लाइब्रेरीज हैं जहाँ पे ये पुस्तकें आपको मिलेंगी, दो चार पुस्तकें तो जरूर मिल जाएंगी। एक बेहतरीन लाइब्रेरी जो है वो कैवल्य धाम में है, लोनावाला में, मैं गया हूँ व्यक्तिगत तौर पे। एक बेहतरीन लाइब्रेरी आपको मिलेगी पतंजलि में खुद। पतंजलि में भी दो लाइब्रेरी हैं, एक पीआरआई में, एक यूनिवर्सिटी में है, और एक है उनके जो ओपीडी चलता है सेकंड फ्लोर पे, वहां पे। तो बहुत बेहतरीन लाइब्रेरी वहां पे भी। एक देव संस्कृति की लाइब्रेरी भी बहुत बढ़िया है, डीएसपीबी की लाइब्रेरी, योग से सब।
मैंने विजिट की वो लाइब्रेरी में सात दिन बैठी थी मैं।
हम्म और एक लाइब्रेरी बहुत बढ़िया है एस व्यासा की, दक्षिण भारत में एस व्यासा स्वामी विवेकानंद यूनिवर्सिटी जो है वहां की लाइब्रेरी। और बाकी अगर लाइब्रेरी जिसके अंदर कहाँ मिलेगी, कौन व्यक्ति चलता फिरता लाइब्रेरी है, तो इसके लिए आपको बिहार स्कूल ऑफ योगा जाना पड़ेगा। वहां के जितने स्वामी हैं वो सब चलते फिरते लोग लाइब्रेरी हैं। परंतु एक परंपरा ये है कि उन्हें वास्तविकता में देखो, जिनकी मार्केटिंग टीम है, पीआर टीम है, उनको तो आप जान जाते हो। सदगुरु जो जग्गी वासुदेव, उनकी पूरी टीम है, बहुत लंबी टीम है, मैं उनके साथ संपर्क में रहता हूँ अक्सर, जो टीम उनसे मतलब उनको हैंडल कर रही है, ठीक है, पीआर की एक बड़ी टीम है। परंतु जिनकी टीम नहीं है, जो वास्तव में योग जी रहे हैं, वो बिहार स्कूल ऑफ योगा वाले हैं। तो यदि आपको मौका मिले कभी योग को सीखने का, जानने का, एटलीस्ट जो झारखंड, बिहार या उत्तर पूर्व के छात्र हैं या पूर्वी छात्र हैं, उन्हें तो एक बार मुंगेर जरूर जाना चाहिए, है ना। मुंगेर जाइए और उनसे वहां से मौका मिले तो सीखिए, ठीक है। एक किताब है जय मंगला, एक पुस्तक है जय मंगला, ये इसका पीडीएफ शायद ही आपको मिले, ये पुस्तक भी बहुत शानदार है। सांख्य चंद्रिका एक पुस्तक है, ये भी इन्हीं इनके विषयों में, किसके विषयों में ये मैं बात कर रहा हूँ, दुखत्रय के विषय में, या जो ये तीन सिद्धांतों का पूरा पूरा सिस्टम है, त्रिगुण के विषय में जो बातें होती हैं उसकी बात है। एक पुस्तक है युक्त दीपिका, युक्त दीपिका, ठीक है। कुछ पुस्तक शानदार हैं, आपको जब भी मौका मिले तो आपको इन विषयों में जरूर थोड़ा बहुत अध्ययन जरूर करना चाहिए, ठीक है। आइए अब हम लोग चलते हैं अगले विषय में, जिसके विषय में आज की पूरी चर्चा चल रही है कि आखिर ये ये चर्चा किस विषय से संबंधित है, तो वो संदर्भ आज हम लोग लेंगे। त्रिगुण के विषय में आप क्या समझते हैं, त्रिगुण क्या है?
बताइए।
तीन गुण सत्व रज और तम।
सतरजतम, ठीक है। और कोई बताना चाहेगा?
सात्विक, राजसिक, तामसिक।
हाँ वही ठीक है, सतरजतम ही है।
सर त्रिगुण के आधार पर सृष्टि की रचना हुई है ऐसा हम कह सकते हैं।
ठीक है, और कोई?
वात पित्त कफ के आधार पे शरीर का निर्माण हुआ है।
अच्छा, और बोलते रहो, कुछ कुछ बोलते रहो, कुछ भी बार बार और बोलना है क्या?
त्रिवेणी।
हम्म, नहीं, सतरजतम पे ही बात करना है। सतरजतम, आज का त्रिगुण इसी पे ले लेते हैं। सत, रज और तम।
तो अ,
सर व्यक्ति का व्यक्तित्व सत रज तम तीनों के आधार पे होते हैं।
देखो, बुद्धि की ना एक प्रकृति होती है, बुद्धि की सामान्यतः एक प्रकृति होती है, जिसे मूल प्रकृति बोला जाता है, ठीक है ना।
हाँ
और जब मूल प्रकृति की बात करते हैं तो मूल प्रकृति जो ईश्वरत्व की तरफ लेके जाती है, लेकिन बुद्धि की प्रकृति नहीं, जो बुद्धि की विक, विकृति है। प्रकृति में और विकृति में थोड़ा सा डिफरेंस है। तो जो बुद्धि की विकृति है वो है अहंकार, और उस विकृति का जो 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 प्रादुर्भाव है वो इस त्रयी सिद्धांत में प्रवेश करता है सतरजतम की तरफ। तो यहीं से उत्पत्ति मानी जाती है इन तीनों शब्दावलियों की। तीनों शब्दावलियों की उत्पत्ति का क्या बेस है भाई? सत, सात्विक, राजसिक, तामसिक। अब भोजन को भी हम लोग डिस्क्राइब करते हैं इन तीन हिस्सों में, सत है, रज है, तम है। क्यों डिस्क्राइब किया? प्याज में आखिर ऐसा क्या पा गए हम कि हमने उसको तामसिक बोल दिया? हमने जैसे एक, एक चलो एक, एक उदाहरण पूछता हूँ। मान लो एक, एक व्यक्ति है जो सिर्फ पालक खाता है, सब्जियां खाता है, वो उसके लिए उसका भोजन है और उसी के आधार पर वो जीवित रहता है। लेकिन उसी समय एक जो शेर है वो पालक नहीं खा सकता। उसका बचपन मतलब उसका उसका ये धर्म है कि वो किसी ना किसी जीव हत्या के माध्यम से ही कुछ प्राप्त करेगा और उसे ही भक, उसी का भक्षण करेगा तो उसका जीवन चलेगा। और वही शेर चलो नहीं खाता है, लेकिन अगर वो वो शिकार नहीं लेके जाएगा तो वो अपने बच्चे को क्या खिलाएगा? आपके हिसाब से क्या होना चाहिए? शेर को शाकाहारी हो जाना चाहिए? शेर जो है वो दुर्भिक्ष है, शेर शेर जो है वो नकारात्मक प्राणी है, शेर जो है वो निहायती तामसिक प्राणी है। किस श्रेणी का प्राणी मानेंगे आप उसे?
सर शेर सात्विक होगा क्योंकि उसका गुण धर्म ही मांसाहारी का है।
अब और कौन बताएगा? चलो एक सिद्धांत आया, शेर जो है वो सात्विक हो। एनीवन एल्स? बोलो, कुछ कुछ बोलो।
शेर की सर प्रकृति वही है तो इसलिए वह तामसिक ही है, माना गया है।
ठीक है ना?
तामसिक होते हुए भी सात्विक अ, माना गया उसको। अ, सर उसकी प्रकृति नेचर ही उसका वो है तो वो अ, जो उसको खाना है वही खाना।
मूल बात मूल बात ये है, मैं आपको सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको जितना बोल दिया गया, जितना लिखा दिया गया, आपने उतना सुन लिया, लिख लिया, बस। परीक्षा हुई, पास किया और उसी में काम खत्म, है कि नहीं? है ना? स्वयं से सोचिए कि एक एक चलो एक बात जनरल बात है, एक वापस एक विषय पे बात करते हैं, नेट होता रहेगा। धर्म क्या है? धर्म की परिभाषा क्या होनी चाहिए?
रिस्पॉन्सिबिलिटी।
रिस्पॉन्सिबिलिटी, चलिए।
मतलब जो अपने कर्तव्य हैं, दायित्व हैं, जो जिसकी ड्यूटी है उसको वही करना उसका धर्म है।
ड्यूटीज, ठीक है,
जिसे धारण किया जा सके।
जिसे धारण किया जा सके, वेरी गुड।
कर्तव्य का निष्पक्ष रूप से पालन ही धर्म है।
कर्तव्य का पालन धर्म है, बहुत बढ़िया। ये दिव्या पांचाल जी
परिस्थिति के अनुसार कार्य करना भी धर्म है सर।
एक बड़ा शानदार राइटर हुए हैं।
परिस्थिति के अनुसार कार्य करना वो भी धर्म है।
सर परिस्थिति एग्री।
आइए आ, सुनो सुनो सुनो, चारों परिभाषाओं को मैं रेफरेंस भी बता देता हूँ। आप लोगों ने तो चलो ये जो बता दिया बता दिया, मैं इन चारों का रेफरेंस बताता हूँ। एक पुस्तक है पीवी काणे की, धर्मशास्त्र, है ना, धर्मशास्त्र के विषय में पढ़िएगा। पीवी काणे मराठी राइटर हुए हैं और उनसे बेहतरीन राइटर कोई नहीं हुआ जिसने मॉडर्न आइडियोलॉजी के साथ में धर्म को परिभाषित किया। पीवी काणे की पुस्तक में जिस तरीके से दर्शन का और धर्म का प्रतिपाद्य विषय बताया है वो बड़ा शानदार है। कामंदकीय नीतिसार एक पुस्तक है, कामंदकीय नीतिसार को भी पढ़िएगा, उसमें भी धर्म की परिभाषा बहुत बेहतरीन है। विदुर ने भी, विदुर के विषय में आप जानते होंगे जो कृष्ण के सापेक्ष राजनीति कर रहा है, मतलब parallel to the Krishna. Krishna कौन? ईश्वर। ईश्वर के सामने कोई अगर पॉलिटिक्स कर सकता है और उस पॉलिटिक्स को समझ रहा है और सारी की सारी जो रणनीतियां चल रही हैं उस नीतियों को डिकोड कर पा रहा है, वो विदुर। तो विदुर का नीतिसार बाद में चाणक्य आ गए, तो चाणक्य थोड़े से पॉलिटिकल ज्यादा थे और उनकी पुस्तक जो थी वो बहुत पॉपुलर हो गई, इसलिए विदुर दब गए, कामंदक दब गए। लेकिन कामंदक और विदुर जो है वो चाणक्य के भी पिताजी हैं नीतिसार बनाने में। तो कभी आपको मौका मिले तो इन दोनों की नीतिसार को पढ़िएगा, आपको धर्म का बहुत शानदार व्याख्या मिलेगा। अब बात आते हैं अमर के बात पे। अमर जी अभी जैसा कह रहे थे कि कभी परिस्थितियों के अनुसार इसे आपद धर्म कहा गया। आपद धर्म, इसकी परिभाषा ही आपद धर्म। आपद धर्म की एक बड़ी प्रचलित कहानी है कि एक व्यक्ति था, एक राजा था जिसके राज्य में अटैक हुआ और वो राजा जो है वो अपने राज्य को छोड़ के भाग गया बहुत मजबूरी में, क्योंकि वो दूसरी दुश्मन की सेना बहुत ताकतवर थी। राजा जो है कैसे भी छटपटाते हुए दूसरे राज्य तक पहुंचा, दूसरी सीमा तक पहुंचा। जब वो पहुंचा तो रास्ते में देखा कि अब ये कई दिनों से भूखा प्यासा था। रास्ते में एक भिखारी भिक्षाटन करके कहीं से आ रहा था। राजा वहां पे अधेड़ अधेड़ होके पड़ा हुआ था, बिल्कुल जमीन पे गिरा पड़ा था, पानी तक के लिए मरा जा रहा था। वो भिखारी देखा तो उसने बोला, मेरे पास कुछ सत्तू है, क्या तुम खाओगे? राजा का धर्म होता है कि राजा किसी का जूठा ना खाए, राजा कहीं खाए ना, राजा हमेशा राजशाही भोजन करे, महलों में रहे, और तमाम नियम होता है राजा के लिए।
राजा ने उस भिखारी का जूठा जो है सत्तू खा लिया और जैसे ही भिखारी ने पानी दिया कि ये लो पानी पी लो और तुम अब थोड़ी सी ऊर्जा प्राप्त कर लोगे, तो राजा ने मना कर दिया। राजा ने क्या कहा जानते हैं? राजा ने कहा ये मेरा आपद धर्म था, मैं मैं किसी का जूठा नहीं खाता। तो उसने बोला अरे अभी तो तूने सत्तू खाया। तो बोला वो मेरा आपद धर्म था। तो बोला आपद धर्म क्या होता है? आपद धर्म की परिभाषा कई सारे ऋषियों ने, कई सारे लेखकों ने दी और उन्हीं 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 में से एक ये ये शब्दावली निकल के आती है आपद धर्म का सिद्धांत। और आपद धर्म जो है वो वापस बुद्धि की प्रकृति का सिद्धांत जब आता है वहां पे आती है। बुद्धि की विकृति से क्या क्या चीजें निकल के आती है। जब बुद्धि जो है विकृत होती है तो अहंकार होता है, अहंकार जन्म लेता है, तो वो तीन प्रकार का होता है, सात्विक, राजसिक और तामसिक होता है। ये जो है सात्विक अहंकार से एकादश इंद्रियों का जन्म होता है। एकादश इंद्रियों का सिद्धांत कोई बता सकेगा? एकादश इंद्रिय सिद्धांत क्या है? कोई बात नहीं, हम लोग इस पर चर्चा जारी रखेंगे। आज तो बस मैं थोड़ा सा अच्छे माहौल को बना रहा हूँ ताकि हम लोग आगे दर्शन शास्त्र में प्रवेश कर रहे हैं। ये वो सिद्धांत है जिसको जितना इंटरेस्टिंगली आप सुनोगे उतने ही आनंदित होकर समझ पाओगे, उतना ही आपको अपने पे। और एक बात और मैं बता दूं, जितना स्वयं को आप हीन मानोगे दर्शन में, उतने ही आप तेजी से उठोगे। माने जितना जैसे शेर खुद को पीछे ले जाएगा, अरे मेरे को कुछ नहीं आता, अरे मेरे को कुछ नहीं आता, फिर उतनी तगड़ी जंप मारोगे। दर्शन शास्त्र की खासियत ये है, एनाटॉमी में कुछ नहीं आता, अगर हीन हुए तो पूरी एनाटॉमी साफ, खत्म कहानी। लेकिन यदि दर्शन में ये मान लिया ओहो क्या ही मैं जानता हूँ, मेरे को तो कुछ भी नहीं पता है, तो आप ये मानो कि आपका दिमाग उतने ही रफ्तार से फिर नई नई चीजें खोदना और उसे खोद के निकालना शुरू करेगा। ठीक है, एकादश इंद्रियों का सिद्धांत होता है सात्विक जो सात्विक अहंकार है, और उसके बाद फिर वहीं से पंच तन तन्मात्राओं का भी वर्णन आता है। पंच तन्मात्राओं के विषय में मैं बड़ा इतना तो कॉन्फिडेंस हुई कि आपको कॉन्फिडेंट हूँ कि आपके विश्वविद्यालयों ने इतना तो बताया होगा। पंच तन्मात्राओं का वर्णन तो जानते होगे? अरे बोलो कुछ तो बोलो। आने
शब्द रूप गंध स्पर्श ये अ,
रूप गंध और
हाँ।
ये क्या है?
तन्मात्रा।
तन्मात्रा क्या होती है?
मतलब जो इंद्रियों से
मतलब ये तो मैं पूछ रहा हूँ।
सर ये हमारी
ग्रहण
पंच महाभूतों पंच महाभूत से ही सर ये पंच तन्मात्राएं हैं।
ज्ञानेंद्रियों के विषय हैं।
पंच महाभूत से जो पंच तन्मात्रा है, हैं?
जो इंद्रियों से ग्रहण की जाए, जो इंद्रियों से ग्रहण की जाए वो।
अच्छा तो चलो ठीक है। गंध, गंध कौन सी इंद्री से ली जा रही है?
नाक।
पृथ्वी।
नाक से।
नासिका।
अच्छा, घ्राण, घ्राण जो है वो गंध से संबंधित है। गंध को, गंध को महसूस करने का कोई अन्य माध्यम नहीं है, राइट। शब्द के लिए मुख है, शब्द के लिए अन्य कोई माध्यम नहीं है, राइट।
मुख।
ठीक है। और शब्द स्पर्श के लिए क्या है?
त्वचा त्वचा।
स्किन है, है ना।
त्वचा, स्किन।
अच्छा, उसके अलावा और कोई अन्य माध्यम नहीं है।
अच्छा।
ठीक है। <laughs> चलो थोड़ा थोड़ा अब फिर वापस आपको थोड़ा कंफ्यूज करता हूँ मैं, देखना ध्यान से, ठीक है, अटैक आ रहा है फिर से। शब्द, ये बताओ, म- जब एक पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम से जब हम लोग बात कर रहे होते हैं, जैसे मान लीजिए कि अ, अ, कोई संदेश मुझे भेजना है, जिसको टेलीपैथी के नाम से आजकल अंग्रेजी में बताया गया है, कि अगर मुझे अ, कोई बात करनी है तो शब्द ना तो मैंने बोला और ना ही आपके कर्ण पल्लवों ने सुना, परंतु शब्द का संदेश तो पहुंचा ना। ये तन्मात्रा की कौन सी विधा में प्रवेश करेगा? पहले ये मानते हो कि नहीं मानते हो कि इंट्यूशंस होता है, इल्यूजन्स होता है, जहाँ पे आप कोई चीज महसूस कर जाते हो। बच्चे को दर्द हो रहा होता है तो माँ को पता चल जाता है कि हाँ यहाँ पे कोई तो है। कई बार ऐसा होता है कि आपको फोन, आप किसी को याद कर रहे होते हो और उसी का फोन आ जाता है। कई बार ऐसा होता है कि आप कुछ बोलने वाले होते हो और अगला व्यक्ति वही एग्जैक्टली सोच रहा होता है, या आप जो सोच रहे होते हो वही हो जाता है। कई बार आपने महसूस किया नहीं किया? मैंने हजारों बार महसूस किया कि जिसको सोच रहा होता है उसका तुरंत फोन आता है।
जी होता है सर।
और सर तंत्रिका उत्तक, अ,
ये हमेशा होता है, ये चलता है। तो यहाँ पे ना तो मैंने कुछ बोला, मैंने तो बोला नहीं कि फोन करो मेरे को, लेकिन वो फोन आया ना मेरे पास, वो शब्द की कौन सी श्रेणी में आया?
तंत्रिका उत्तक सर एक्टिव हो जाता है, इसलिए वो इंफॉर्मेशन पहुंच जाते हैं।
तो ये तन्मात्रा में कहाँ इसको वो करेंगे?
आइए।
अच्छा चलो, हम, एक पुस्तिका है, पुस्तिका है कल्याण, गोरखपुर से प्रकाशित होती है। उसमें गीता प्रेस गोरखपुर से एक बड़ी शानदार पुस्तिका है ये कल्याण। कल्याण में ब्रह्मचर्य के कई सारे वर्णन किए गए। ब्रह्मचर्य में एक वर्णन ये भी आता है, ब्रह्मचर्य के वैसे तो द्वादश वर्णन है, परंतु उसमें एक वर्णन ये भी आता है कि यदि आप किसी पराई स्त्री को आंखों से, मतलब ऊपर आंखों से देख देते हैं तो वहां पे भी इसका हनन हो जाता है। अब यहाँ पे स्पर्श तो हुआ नहीं, परंतु स्पर्श से भी ज्यादा खतरनाक विधा मानी गई है इसे, नेत्रों से देख लेना, नेत्रों का टच, स्किन को तो छुआ नहीं। फिर
पर अट्रैक्शन तो हुआ ना सर।
लक्ष्मण ने कभी सीता को आंख उठा के नहीं देखा, परंतु अगर वो देखते तो वो टच होता, अट्रैक्शन। देखो ऐसा है ना, नॉन दार्शनिक बातें कोई नहीं, अट्रैक्शन क्या हुआ, छुआ कि नहीं छुआ, टू the point, क्योंकि मैंने एनाटॉमी पहले पहना नहीं आपको पढ़ा ली है। मेलानिन को महसूस हुआ कि नहीं हुआ? आपने मेलानिन को टच किया, that is called स्पर्श। आपने स्किन को, आपने एपिथेलियल टिश्यू को टच किया, that is स्पर्श। Without touching the epithelial tissue how you can say that this is a तन्मात्रा? ये एक तन्मात्रा है। स्पर्श का एक वर्णन मैंने आपको बता दिया, तो तन्मात्राओं में तो ये स्थिर हुआ नहीं। देखो एक वाद का मैं वर्णन करता हूं मैं आपको,
इंद्रिया तो एक्टिव होगी ना इसमें, अ, जैसे हम
एक में मन से हो रहा है और एक में एक्शन परफॉर्म वैसे हो रहा है फिजिकली।
नहीं सर, जैसे हम किसी को देखते हैं तो इंद्रिया तो एक्टिव हो जाती है ना, तो लाइक
हाँ तो ये हम्म। अरे चलो
सर किसी पर्सन को सडनली हम लोग देखते हैं तो हमारी इंद्रिय एक्टिव हो जाती है ना उस टाइम पे अ,
चलो ठीक है, म- अ, आँखें बंद कीजिए और एक मैं आपको बात बताता हूँ। एक एक अ, एक बहुत छोटे से बालक की छवि प्रतिकृति को याद कीजिए। छोटा सा बालक है जो अभी अभी जन्म लेके और अभी पाँच छह साल का हुआ है। उसके हाथ में तीर धनुष है और बड़े घुंघराले बाल है। वो बच्चा आगे की तरफ दौड़ते हुए आ रहा है और चार भाइयों के साथ। अब आँखें खोल लीजिए। सामान्य रूप से मैंने किसका वर्णन किया?
राम।
राम जी।
ठीक है, अब ये रूप के आधार पे आपने आपने रूप को तो देखा नहीं, रूप नहीं देखा ना, आँखें तो आपकी यूज नहीं हुई, फिर ये तन्मात्राओं में कैसे प्रवेश कर गया ये? तो मैं ये तो ये तो सही तय है ना कि ये तन्मात्रा रूप तन्मात्रा थी
श्रवण श्रवण के माध्यम से क्योंकि हमें पता है कि चार भाई है धनु।
तो श्रवण के माध्यम से। लेकिन मैंने आपको क्या बताया, रूप के विषय में बताया ना, शब्द रस रूप, ये शब्द स्पर्श रूप, रूप तन्मात्रा का मैं वर्णन कर रहा था। परंतु रूप तन्मात्रा के लिए आँखों का होना बड़ा आवश्यक है। बिना आँखों के हुए भी आपने राम का नाम ले लिया, ये कैसे संभव हुआ? इसे किस तन्मात्रा में डालोगे? अगर ये सब उल्टा सीधा हो रहा है तो फिर तन्मात्राएँ सारी गलत हो गई ना। नहीं हुई। <laughs> ये तो पाँचों तन्मात्राओं को डिलीट।
सर ऐसा इसलिए होता है कि मनुष्य का चित्त जिस चीज को देखा है और जानता है वही चित्त उसके विचार में आएँगे।
हम्म,
अगर अमेरिका में कुछ रखा हुआ और मैंने कभी अमेरिका गया ही नहीं तो वहाँ के चित्त मेरे मस्तिष्क में आएँगे ही नहीं।
बिल्कुल
तो चित्त जिसके संपर्क में इंद्रियों के माध्यम से जब संपर्क करता है तभी उसको जान पाता है।
एग्री।
अगर वो संपर्क कभी किया ही नहीं तो वो जानकारी नहीं प्राप्त कर सकता है कि ये चीज है क्या।
हम्म। इसका मतलब ये है कि इंद्रियों से इंद्रियों से जो चीज महत्वपूर्ण है वो चित्त हो गई। यदि हम इंद्रिय ना भी पढ़े तो चित्त पढ़ के काम चल जाएगा हमारा। इंद्रियों को फिर जो चीज गौण है, जो चीज सेकेंडरी है, उसका अध्ययन आवश्यक ही क्यों है? <laughs> चलिए,
सर हम सबसे पहले मन बुद्धि पढ़ते हैं, उसके बाद पंच महाभूत, फिर तन्मात्रा होती है।
मन बुद्धि के बाद चित्त पढ़ते हैं ना, मन बुद्धि फिर चित्त, फिर अहंकार।
तो फिर सर उस चित्त तो उसमें वो जो टॉप है सबसे ऊपर, उसमें सारी तन्मात्राएँ और सब स्टोर है ऑलरेडी।
ये क्यों क्यों स्वीकार किया गया? ये क्यों स्वीकार किया गया कि हम पहले मन पढ़ेंगे फिर बुद्धि पढ़ेंगे? मनस क्यों पहले? कोई
क्योंकि एक्शन मन में पहले परफॉर्म हो गए, इंद्रियों से बाद में हुए।
ऐसा ऐसा तो नहीं है, कई सारे एक्शंस जो होते हैं पहले वो परफॉर्म हो जाते हैं फिर मन को ध्यान आता है। जैसे गर्म तवे पे आपने हाथ रख दिया, आपने मन ने थोड़ी सोचा, आपके मन ने पहले एक्शन परफॉर्म हो गया, हाथ जला तो मन ने बोला अरे जल रहा है हाथ, जल्दी हटाओ, <laughs> फिर हाथ हटाया आपने।
सर पर जैसे रोग होता है तो रोग भी तो स्टार्टिंग में मन से ही स्टार्ट होता है ना।
नहीं, बिल्कुल आवश्यक नहीं है। अभी आपका एक्सीडेंट हो जाए तो मन से थोड़ी स्टार्ट हो रहा है, और उसके बाद गैंग्रीन हो जाए, <laughs> मान लो एक्सीडेंट हो जाए, I am sorry for that, ऐसा ना हो।
लेकिन अगर अ, मन है तो हमारी ज्ञानेंद्रियाँ हैं, मतलब मन के होने, मन अगर नहीं है तो ज्ञानेंद्रिय का कोई फायदा नहीं है होने ना होने का।
एक्चुअली मन ही नहीं है,
मन ही नहीं है तो हमारी बाकी की ज्ञानेंद्रियाँ भी नहीं होगी ना लेकिन उसमें अगर एक आधी नहीं है तो मन फिर भी काम करेगा जैसे हमारा ब्रेन हाथ पैर नहीं है।
Okay, just forget everything. Just forget everything. Come to the point. Uh, आँखें हैं,
है
हाथ है, स्किन है, बट मेडुला ऑब्लंगाटा, सेरिब्रम, सेरिबेलम, इन सब में कहीं मन नाम की तो चीज ही नहीं है।
है है।
So we have clearly no मन in our mind, in our brain, कुछ नहीं है मन जैसा, बट इंद्रिया तो है। एग्जिस्टिंग फीचर्स वी हैव इंद्रिया, राइट? लेकिन हमारे पास में नॉन एग्जिस्टिंग फीचर्स मन ही नहीं है। दिमाग को कई बार फोड़ फाड़ के देख लिया डॉक्टरों ने, कहीं तो किसी के में तो मन होगा ही।
सर यहाँ विज्ञान और अध्यात्म फिर हो जाता है sir.
That is called spiritual, scientific spirituality ना। इसी का तो अध्ययन करके हम लोग आए हैं, इसी के तो, इसी की ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट से तो निकल के आए हैं, और यही तो मेरा काम है आपसे ये सिद्ध करना कि what is scientific spirituality. Doctor Pranav Pandya की पुस्तक है, कभी मौका मिले तो पढ़िएगा, what is scientific spirituality, why scientific spirituality, क्यों। जब तक आप उल्टी सीधी बातें करते रहोगे कि देखो मन है, भावना कीजिए कि मन शांत हो रहा है, मान के चलिए कि गंगा की गोद हिमालय की छाया में आप बैठे हुए हैं, गंगा की ध्वनि बह रही है, आपका ध्यान धीरे धीरे, एक हार्मोन डोज का नहीं निकलेगा। डोज जानते हो ना, डोज बताओ भाई सोनी, गोपाल सोनी जी, डोज हार्मोन का नाम बताओ फटाफट, चारों का। बिल्कुल मुस्कुराओ मत, फटाफट नाम बताओ कौन से हैं। ये सब तो एक्सपेक्टेड है आप लोगों से, बढ़िया एनाटॉमी जानते हैं आप लोग।
किसका?
इस इस वर्ड से नहीं पता सर, ये डोज हार्मोन से।
D for dopamine, O for
अच्छा, ऑक्सीटोसिन,
अच्छा।
ऑक्सीटोसिन, बहुत बढ़िया। एस फॉर,
सेरोटोनिन,
सेरोटोनिन,
बहुत बढ़िया। E for
serotonin.
Endorphin.
एडिन
एंडोर्फिन, बहुत बढ़िया।
एंडोफॉर्मिन।
ये डोज बोलते हैं।
एडिनेल
ये डोज, डोज किसके लिए डोज जरूरी है?
एडिनलिन एडिनलिन।
डोज इसके लिए जब आप मेडिटेशन करते हो तो पहला प्रायर, अ, जो अटैक होता है, मतलब प्रायर जो इम्पैक्ट है मेडिटेशन का, वो डोज पे ही है। पहला, द फर्स्ट वन। मैंने कल आपको चार पाँच प्रश्न लिखवाए थे इस पे डोज से संबंधित। जैसे ही whenever you start meditation, and what is meditation, ध्यान क्या है, उसका वर्णन ही कर पाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा अगर ध्यान वर्णन करोगे तो। परंतु meanwhile what I want to say, क्या शब्द है कि डोज हार्मोन्स को यदि आपको प्रतिपादित करना है तो उसके लिए आपको ध्यान जाना पड़ेगा, और ध्यान यदि समझना है तो आपको मन को समझना पड़ेगा, और, अ, यदि मन आप एनाटॉमिकली नहीं प्रूव कर सकते तो कम से कम स्पिरिचुअली तो प्रूव करो। सांख्य दर्शन चलो डिलीट कर दो अपने, अपने, अपने दुनिया से। अब बताओ मन कहाँ है, फिलोसॉफिकल बताओ, एनाटॉमिकल हटाओ। सांख्य दर्शन
सर मन का स्थान हृदय है।
ना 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 ना, मन मैं कह रहा हूँ, अ, अ, रेफरेंशियल बात करते हैं। रेफरेंशियल का मतलब है रेफरेंसेस। जैसे प्रकृति का रेफरेंस क्या है, पुरुष का रेफरेंस क्या है, पुरुष का रेफरेंस है, अ, आपका सांख्य दर्शन, प्रकृति का रेफरेंस है आपका सांख्य दर्शन, चित्त का रेफरेंस है आपका योग दर्शन। चलो मन को डिलीट कर दिया, सांख्य दर्शन। Now what, मन और कहाँ, किस पुस्तक में?
भगवत गीता में सर।
बहुत बढ़िया, चलो ठीक, भगवत गीता एक आई। और भगवत गीता में क्या, कहाँ पे है मन? जल्दी बोलो, जल्दी फटाफट, तूफान की जैसे।
हम्म,
चलो कुछ नहीं तो चलो गीता मानते और कुछ बताओ।
सर हर जगह सभी बताया गया है।
है और कुछ?
हर
चलिए,
हर
उपनिषद में भी सर, उपनिषद में भी सर मन का जिक्र है।
नहीं है ऐसे ही, तब तो फिर ब्राह्मण में भी है <laughs> फिर तो में भी है। अरे उपनिषद सब वेद के भाग है भाई। वेदों में मन का वर्णन है और जिस हिसाब से मन का वर्णन है उसी मन का वर्णन गीता में है, थोड़ा सा बढ़ा के, दैट्स ऑल।
मन मना मन भक्तो, उसमें तो मन मना मन भक्तो मद यजी नमस्कार।
वो बोलते हैं ना भगवान श्री कृष्ण को कि ये मन जो है बहुत ताकतवर है।
गीता हो गया, गीता हो गया, गीता और वेद हो गया, गीता और वेद हो गया, सांख्य, गीता और वेद कंप्लीट।
दर्शन दर्शन।
ठीक आई ना? क्या समझ, मैं क्या आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ? बताने की मेरी कोशिश ये है कि जब आप दो तीन अप्रोच है आपके पास, ठीक है। आज हम लोगों ने किस विषय पे चर्चा की है, थोड़ा सा मैं इसको समराइज करता हूँ। आज मैं आपको एक अप्रोच देके जा रहा हूँ, एक ऐसी अप्रोच जिसके आधार पे आप पूरे दर्शन शास्त्र को पढ़ेंगे, एक ऐसी अप्रोच जिसके लिए आपको जानना होगा कि यदि किसी पुस्तक को पढ़ रहे हैं तो उसके आगे और पीछे की पुस्तकें कौन है। एक ऐसा अप्रोच जिसके आधार पे आपको सिर्फ वो पुस्तक ही नहीं उसकी सारी टीकाएं पढ़नी होंगी, सारी टीकाओं को पढ़िए और उसमें क्वेश्चंस निकालिए। जितनी टी, टीका का क्या मतलब, टीका का मतलब हुआ कि उसके ऊपर अपनी अंडरस्टैंडिंग, ठीक है, हर व्यक्ति की अपनी अंडरस्टैंडिंग रही है। योग शास्त्र के ऊपर कई सारे लोगों ने टीकाओं टीकाएं लिखी हैं। आपको क्या लगता है कि सिर्फ अकेले, इवन अभी हालिया दिनों में मैं कैवल्य धाम में था, कैवल्य धाम लोनावाला में, वहां के राइटर्स, वहां के प्रोफेसर्स इस समय टीकाएं लिख रहे हैं पतंजलि के ऊपर, महर्षि पतंजलि के ऊपर उनके शब्दों को अंग्रेजी में रूपांतरित करके, और जिस तरीके की शानदार टीकाएं लिखी जा रही हैं वो रेयर है, बड़ा मतलब बहुत यदा कदा ऐसा होता है कि लोग ऐसी टीकाएं लिख पाते हैं। आप पढ़िए वहां पे महर्षि पतंजलि के ऊपर जो टीकाएं लिखी गई हैं गुरु जी कुवलयानंद के आश्रम में। कहने का मेरा मतलब ये है कि आप जितना प्रयास कीजिए आपको कुछ अप्रोच की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। हम लोगों का मूल विषय आज का था त्रिगुण के विषय में, हमें अध्ययन जारी रखना है। आगे आने वाले दिनों में हम लोग इसी को अध्ययन में के मूल बिंदु में लेके आएंगे। सातवां यूनिट शुरू हो चुका है और यहीं से प्रवेश होगा योग दर्शन का। योग दर्शन तक हम पहुंचेंगे, लेकिन उसके पहले आपको दर्शन तक अपनी पहुंच बनानी होगी, और दर्शन तक पहुंच बनाएंगे उसके पहले अपने नेत्रों को योग्य बनाना होगा कि आपको कोई चीज दिखे। दर्शन मीन्स what, देखने का नजरिया, कैसे किसी चीज को देखते हो, क्या दिख रहा है, वो चीज जरूरी है। और आपको दिखाएगा कौन? मैं हूं कौन? मैं हूं दूरबीन, मैं डॉन नहीं हूं, ठीक है ना। <laughs> मैं हूं कौन? मैं हूं डॉन नहीं, मैं हूं दूरबीन। मैं आपको बताऊंगा कि दर्शन को देखते कैसे हैं, जब तक आपको दर्शन को देखने का तरीका नहीं पता चलेगा, यकीन मानिए आप अपने पूरे फिलोसफी को कई बार समाप्त करोगे, लेकिन वापस यदि आपसे चार सवाल पूछ दिया जाए तो आप उसका उत्तर नहीं दे पाओगे। जैसे आपने आज बेसिक प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाया कि आपके पास तन्मात्राओं को क्या महसूस, तन्मात्राओं का मतलब क्या हुआ, तन्मात्राएं मीन्स what, इसका अगर आप शब्द विन्यास जानते, शब्दों को तोड़ना जानते, तन प्लस मात्राएं जो है उसके विषय में कुछ जानते, तो हो सकता था कि आप अच्छा डिस्क्राइब कर लेते, परंतु आप उसके प्रकारों का वर्णन करना शुरू कर दिए, शब्द, रस, रूप, गंध, स्पर्श और आदि दुनिया। देखो अगर हम लोग सिर्फ ये फोकस लेके चलेंगे कि हमें पंच तन्मात्राएं जाननी है, तो आपको यही रट्टा मारना पड़ेगा, शब्द, आंखें बंद कर लोगे, शब्द, रस, रूप, गंध, स्पर्श, शब्द, रस, रूप, गंध, स्पर्श। लेकिन जैसे 100 मीटर की दौड़ के लिए उसैन बोल्ट बताते हैं एक इंटरव्यू में कि 100 मीटर जो ओलंपिक्स में दौड़ होती है, उस दौड़ के लिए मैं पूरे 365 दिन तकरीबन 10 किलोमीटर प्रतिदिन दौड़ता हूं, तो जाके 100 मीटर जिसे सिर्फ 8 सेकंड के लिए दौड़ना होता है, उस 8 सेकंड के प्रिपरेशन के लिए मैं अपने 365 दिन का पूरे दिन का लगभग 12 घंटा दे देता हूँ उस, उस प्रैक्टिस के लिए, तो जाके मैं उस 8 सेकंड में टॉप कर पाता हूँ। तो वैसे ही यदि आपको 100 मीटर, आपको ये लगा यार 100 मीटर ही तो दौड़नी है, 200 मीटर की तैयारी करेंगे 100 मीटर पार हो जाएंगे, समझे? तो नहीं होगा। तन्मात्राओं को यदि या पूरे दर्शन को जानना है तो तन्मात्राओं के प्रकार को याद करने से नहीं होगा। उदाहरण मैं ये देना चाहता हूँ, मैं ये देना चाहता हूँ कि आप तन, एक एक तन्मात्राओं को ऐसे उसका पुर्जा पुर्जा खोल दीजिए, शब्द की जब बात आए तो ऐसा ऐसा उदाहरण फेंक के मारो मुंह पे, संस्कृत के श्लोक ना सही कम से कम उसका मीनिंग तो बता ही दो। देखो संस्कृत के श्लोक तब याद होते आपको जब आपका फाउंडेशन मजबूत होता, छठवीं में, सातवीं में, आठवीं में, नौवीं में संस्कृत सीखे होते तो संस्कृत याद करना आसान होता आपके लिए, नहीं तो अभी याद नहीं होगी, कितना भी रट्टा मार लो भूल जाओगे थोड़े दिन बाद, लेकिन कम से कम उसका अर्थ तो पता होगा, ये ये उसका अर्थ है, इसका मैं आपको बता सकता हूँ संस्कृत का। जैसे मैं आपसे पूछूं फोर्टी सेवन एट जा कितना होगा, सैंतालीस बटे कितना होगा, बता पाओगे क्या? सैंतालीस का पहाड़ा नहीं, ओ नहीं नहीं, लेकिन ये है कि यदि आपको तीस सेकंड का मौका दिया जाए तो आप बता सकते हो कि सैंतालीस आठ जा कितना होता है। फोर्टी सेवन एट क्या छोड़ो, चार लाख सैंतालीस या सात सौ सैंतालीस का भी बता दोगे, उतने एट जा भी क्या होता है, राइट। ये होता है टैलेंट। माने आप यदि कोई बात नहीं, आपको संस्कृत नहीं आता that is okay, लेकिन कम से कम उसका डिस्क्रिप्शन तो आप दे ही सकते हो। वापस मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं दर्शन शास्त्र की दुनिया में, एक ऐसा विषय जो हम लोगों को डेली सुनने पे मजबूर करेगा और इस दिशा में मजबूर करेगा कि हर दिन हम एक नई ऊर्जा से शुरू होंगे और शाम जाते जाते हमें लगेगा अरे यार सब कहानी खत्म। और इसी बीच में मैं आपकी यूनिट्स समाप्त भी करते रहूंगा, ठीक है। कल का टॉपिक रहेगा त्रिगुण के विषय में हम लोग चर्चा करेंगे। थोड़ा सा त्रिगुण को आप लोग पढ़ लीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि सत रज तम ये तो हर बच्चा जान रहा होगा, पूरे भारत के सारे बच्चों को पता होगा सतरजतम सतरजतम सतरजतम, ठीक है, सात्विक राजसिक तामसिक, सात्विक राजसिक तामसिक। आपको इसके पार क्या पता है, that is important. आपके, आप क्या उसैन बोल्ट के उस हजार किलोमीटर की दौड़ बन सकते हो जो सौ मीटर दौड़ के लिए जाके पार्टिसिपेट करोगे? बियॉन्ड होरिजन खेलो, समझ रहे हो? अपनी प्रिपरेशन ऐसी रखो कि जब कोई पूछे ना भी पूछे, नेट की परीक्षा मतलब नेट आपको लगे कि ये कोई परीक्षा है, नेट की कोई परीक्षा परीक्षा होती है, आपको लगे कि अरे यार इससे बड़ी बड़ी चीजें आ जाएंगी मेरे सामने, और ठीक है नहीं होगा, हार जाओ तो कोई बात नहीं, वापस फिर प्रिपरेशन शुरू कर दो, ठीक है। <coughs> क्या है सर जी आप इतनी देर पढ़ाते हैं उसका पचास परसेंट का भी तो एग्जाम निकल जाएगा। हाँ ठीक है, कोई बात नहीं, सब बढ़िया, ठीक है। चलिए शांति पाठ की तरफ हम लोग अग्रसित हों अब।
कोई अ, इसके लिए हम किसी एक ही बुक से पढ़े या ये अलग अलग दर्शन की अलग अलग क्या है बुक, मतलब बुक भी तो होगी ना कोई कि जिसमें क्लियर हो जाए।
ये नियमों में नहीं बांधा जा सकता है, ये नियमों में नहीं बांधा जा सकता, नियमों में नहीं बांधा जा सकता। ये जैसे ये होता है ना, ये उनके लिए है, अ, जैसे सिपाही की भर्ती आती हो और सिपाही भर्ती के लिए माने आर्मी की जो भर्ती आती है सिपाही वाली, जिसका टोटल कट ऑफ जाता है सौ में से चालीस नंबर बयालीस नंबर और व्यक्ति हो जाता है, वो ऐसी परीक्षा नहीं है ये। योग, योग इवन परीक्षा ही नहीं है। आपको तो बस लगे रहना है, एक दिन में जितना जब मौका मिला किताब खोल के बैठ गए, ठीक है। अभी भी अगर मैं आपको कभी वो दिखाऊंगा, पता नहीं दिखेगा नहीं, इतनी सारी किताबें मेरे सामने आसपास एट प्रेजेंट रखी हुई हैं कि अ, आप आश्चर्य में आ जाएंगे, ठीक है।
मतलब सर मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि जो ये वाले टॉपिक्स होते हैं योगा वाले, ये गूगल पर इतने अच्छे मिलते नहीं है, गूगल पर कुछ और ही मिल जाता है।
गूगल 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 पे नहीं मिलेगा।
तो बुक, और जैसे उपनिषद है, उपनिषद को किसी ने छोटे में भी समराइज करके अपनी अलग बुक बना दी और एक बड़ी बुक दी है हिसाब से दी है।
एक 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 त्यागी जी की किताब है। अब वो तो देखो ऐसा है ना कि अगर गीता प्रेस से कोई पुस्तकें मिले तो ज्यादा बेटर है। जो जिसने समराइज करके बना दिया है वो मूल अर्थ लिख दिया है, बाकी समझो आप।
तो
जो उसको बड़ा डिस्क्राइब किया है वो अपनी अंडरस्टैंडिंग लिख दिया है।
इसलिए दर्शन की बुक पूछ रही थी मैं कि इसके लिए कौन सी बुक लेनी चाहिए फिर।
दर्शन की किताब, योग दर्शन की किताब अकेली पुस्तक है गीता प्रेस गोरखपुर की, ठीक है।
ओके,
हाँ, बस अकेली पुस्तक है योग दर्शन की जो चीजें बता सकती है। लेकिन जब आप वहां से जंप करोगे, दो सौ किताबें तो मैं ही आपको लिखवा दूंगा धीरे धीरे। अभी आज लिखवाया ना मैंने, कम से कम पंद्रह बीस किताबें तो बोला ही होऊंगा। हाँ, पंद्रह बीस किताबों का नाम बोलो, देखो इनमें से कितने की पीडीएफ अवेलेबल है, हो जाए तो ठीक है, नहीं हो तो कोई बात नहीं।
जी
ठीक है सर, ओके।
हाँ ढूंढिए, धीरे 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 एक एक राइटर को पकड़ो, एक एक राइटर पकड़ के निकाला और उसको इसको लिख के अपने पास स्टिकी नोट्स, मैंने आपको पहले भी बता रखा है, स्टिकी नोट्स बना लो, ला के चिपका लो उसको सामने लिख के अपने पास में।
सर।
हमेशा स्टिकी नोट्स रखिए जहां भी मौका मिले, दोनों तरीके का, एक किताब पे भी चिपकाने वाला, एक सामने चिपका के रखने वाला, और फिर उसको रखिए, पढ़िए, फिर मन लगा के खींच के पढ़िए, देखिए कैसे क्या। परीक्षा तो देखो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि परीक्षा तो एक एक सेकंड चीज है, परीक्षा के पार आपको पढ़ना होगा आपके अपने लिए।
सर एक मेरा प्रश्न है।
हम्म, पूछिए।
सर जैसे आरबीसी का लाइफ 120 है, डब्ल्यूबीसी का चार, तो स्पर्म या अंडाशय का लाइफ कितना है?
स्पर्म का या अंडाशय का?
कितना लाइफ है? जैसे उसका 120 है, चार है आरबीसी डब्ल्यूबीसी का, लेकिन इसका सर कहीं जिक्र नहीं है, तो कितना लाइफ है इसका?
सेवन डे।
अंडाशय नहीं, अंडे का, एग का लाइफ हो जाता, हो सकता है ना, एग लाइफ स्पैन होती है। ओवोल्यूशन की पीरियड के उपरांत एग जो है वो सामान्यतः हफ्ते भर, एक हफ्ते दस दिन के आसपास तक का उसकी टोटल कैपेसिटी होती है मैच्योरिटी की, उसके बाद तो वो बाहर हो जाता है। ठीक है, एक चीज ओ ये एग के संदर्भ में है, स्पर्म के संदर्भ में ये नहीं है। स्पर्म जो होता है वो लॉन्ग लास्टिंग होता है, वो ज़्यादा दिनों तक उसकी लाइफ चल सकती है, परंतु एग जो होता है उसे फर्टिलाइज होना होता है, नहीं तो वो वापस अ, अ, मासिक धर्म के साथ जो रक्तस्राव होता है उसके साथ बहिष्कृत हो जाता है। तो ये शुद्ध लाइफ स्पैन में नहीं चलता है। और लाल रक्त कणिकाएँ मृत होने के पश्चात वापस स्प्लीन में प्रवेश कर जाती हैं, परंतु स्पर्म्स के साथ और एग्स के साथ ऐसा नहीं होता है, वो बाहर ही बहिष्कृत हो जाते हैं। ठीक है
Yes.
जी।
सर मेडिटेशन करते समय जो कौन सा हार्मोन नहीं बहता है वो नहीं मिल रहा।
बताओ भाई गोपाल जी।
सर सेरोटोनिन और ये कॉर्टिसोल ये रेडियो।
डोज हार्मोन जो होता है ना, डोज हार्मोन, इन्हीं में से ई ज्यादा, हाँ ई ज्यादा बढ़ता है, एस कम कम बहता है।
अच्छा यही होते हैं। एंडोर्फिन्स बढ़ जाते हैं और सेरोटोनिन कम हो जाता है।
एस ई जो होता है ना, वो ई ज्यादा बढ़ जाता है, एस कम हो जाता है। ठीक है, चलिए फॉर्मूले को तरीके से याद करेंगे तो चीज़ें इजी रहेंगी आपके लिए। ठीक है, आज की कक्षा को यहीं समाप्त करते हैं। ये शांति पाठ करते हैं। बड़ा आज आज का पूरा दिन बड़ा शानदार रहा। कभी कभी योग निकलता है मेरे भी शरीर से, ऐसा है ना, हम लोग बनारस के आदमी है। बनारसी लोगों की एक सबसे दुविधाजनक बात जानते हो क्या है? बनारसी लोगों की एक सबसे, जो मैं जिस कल्चर से आता हूँ, हमारे यहाँ के जो बड़े बड़े विद्वान बाबा लोग हैं वो कहते हैं अरे यार बैठो, आज क्या जाया जाएगा, आज मन ही नहीं कर रहा। लोग बचपन से यही देखते हुए है कि आज आज मन नहीं कर रहा। मैं बहुत ऐसे लोगों को जानता हूँ, बड़े बड़े, मतलब क्या मैं बताऊँ, ऐसे कंठस्थता ऐसी है कि चीजें मतलब बिल्कुल अलट पलट के रख दिया जाए, परंतु वही है कि मन ही नहीं हो रहा। तो ऐसा ही हम लोगों के साथ बचपन से रहा, तो कभी कभी ऐसा मेरे साथ भी होता है कि बिल्कुल बेहतरीन वाला योग बहता है, निकलता है, और खास करके उस दिन जिस दिन दर्शन विषय पे चर्चा हो रही होती है, तो दर्शन की जब बात होती है तो बिल्कुल रक्त रक्त कणिकाएं जो है मेरी वो लगती है तेज से दौड़ना। ठीक है, चलिए बहरहाल बहुत बहुत आभार आप सभी लोगों का। आइए शांति पाठ का गर्दन सीधी, एक बार ईश्वर का आभार व्यक्त करेंगे। बड़ी आज की कृपा रही, मुखारबिंदों से स्वयं माँ सरस्वती का प्रवाह होता रहा, इसके लिए माता सरस्वती का भी बहुत अनुनय विनय प्रणाम, उनको सादर चरण वंदन, उनके इस अभूतपूर्व योगदान के लिए जो कई सारे छात्रों के जीवन के लिए उत्तरदायी होगा।
सकल विश्व की शांति की परिकल्पना। इस समय समस्त वैश्विक परिविधाएं बहुत सारे नकारात्मक दृश्यों से होकर गुजर रही हैं। ऐसे में शब्द ब्रह्म के माध्यम से ईश्वर तत्व को अनुकृत करके हम अपेक्षा करेंगे कि विश्व शांति की तरफ आगे बढ़े। ओम विश्वानिदेव सवितर्दुरितानि परासो यद भद्रम तन्यासो। ओम शांति ही शांति शांति सर्वा अरिष्टसु शांतिर्भवतु। दोनों हाथ स्थिरता पूर्वक रब कीजिए, आंखों पे लगा लीजिए, समस्त चेहरे पे लगा लीजिए और फिर अपने हृदय चक्र तक हाथ को पहुंचा लीजिए, क्योंकि हृदय चक्र जब तक जागृत नहीं होगा तब तक सुनने की क्षमता नहीं आएगी। If you want to become a good orator you must be a good listener. एक अच्छे श्रोता बनेंगे, बड़े शानदार वक्ता बनेंगे, और बड़े शानदार वक्ता बनने का प्रयास करेंगे और श्रोता बिल्कुल गंदे रहेंगे तो कुछ नहीं हो पाएगा। इसलिए एक घंटा बोलना है तो दस घंटा सुनो, फिर एक घंटा बोलो, और कुछ भी जो बोल दो वो फॉलो करो, ठीक है।
हाँ, ओ।
चलिए, thank you so much. आज की कक्षा यहीं समाप्त।